नमस्कार दोस्तों, CSC VLE HELP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूं, मैं बताने वाला हूं आपको meraadhikar portal के बारे में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या है मेरााधिकार पोर्टल, कौन-कौन सी इसमें सर्विसेज हैं और कैसे आप मेरााधिकार पोर्टल का लाभ ले सकते हैं, सारी चीज़ें एक एक करके इन डिटेल्स में। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम जान लेते हैं कि मेरााधिकार पोर्टल आखिर है क्या। तो हमारे देश में सरकार द्वारा लोगों की भलाई के लिए बहुत सारी स्कीमें चलाई जाती हैं, योजनाएं चलाई जाती हैं। अब ये योजनाएं कुछ-कुछ अलग-अलग राज्यों के लिए अलग-अलग होती हैं और कुछ सेंट्रलाइज योजना होती हैं जो केंद्र सरकार द्वारा चलाई जाती हैं। अब केंद्र सरकार जो द्वारा जो योजनाएं चलाई जाती हैं वो पूरे देश में एक जैसी रहती हैं और जो राज्य सरकार है उनके हिसाब से अलग-अलग लोगों की इस बेनिफिट के लिए स्कीमें चलाई जाती हैं, जो कि अलग-अलग क्षेत्रों को ध्यान में रख के, अलग-अलग सामाजिक परिस्थितियों को ध्यान में रख के बनाई जाती हैं। जैसे किसानों के लिए कुछ अलग स्कीम है, मजदूरों के लिए कुछ अलग स्कीम है, बिजनेसमैन के लिए कुछ अलग स्कीम है, नौकरी पेशा लोगों के लिए कुछ अलग स्कीमें हैं। ठीक है, तो इन स्कीमों की संख्या हजारों में है। तो किसी एक व्यक्ति के लिए ये पॉसिबल नहीं है कि वो सारे स्कीमों के बारे में जान पाए और उनकी जानकारी रख पाए। तो मेरे, meraadhikar portal में क्या है कि आप सिंगल प्लेटफॉर्म पे अपनी कुछ डिटेल्स आप डालेंगे और आपको ये पता चल जाएगा कि किन किन स्कीमों के लिए आपकी पात्रता वहाँ पे है, आप बेनिफिशरी हैं, आप इंटाइटल हैं, आप उसका लाभ ले सकते हैं और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होगी, इन, इनका लाभ लेने के लिए आपको कैसे कहाँ पे जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा, सारी चीज़ें आप इस, अ, meraadhikar portal पे एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे आप जान पाएंगे। तो अब आप, आपको अगर आपकी पात्रता जांच करनी है, आपको चेक करना है कि आप किन किन स्कीमों के लिए बेनिफिशरी हैं, अ, योग्य हैं, तो आपको सिंपल एक लिंक पे चले जाना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ आपको आपका मोबाइल नंबर मांगेगा और उसके बाद फिर आपको नेशनल हेल्थ एजेंसी वाले पेज पे चले आएंगे। यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है। फिर आधार पे एक ओटीपी जनरेट हो जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आपको वेरीफाई कर देना है और फिर आप मोबाइल वेरिफिकेशन कर लेंगे। और जैसे ही ये मोबाइल वेरिफिकेशन कंप्लीट होगा, फर्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पे नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की आभा कार्ड जो है यहाँ पे चली आएगी, डिस्प्ले हो जाएगा उसका। आप डाउनलोड करके रख सकते हैं और या फिर आगे के लिए नेक्स्ट पे क्लिक करके आप प्रोसेस कर सकते हैं। जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं, अब आपसे कुछ सवाल पूछे जाते हैं, जैसे आपका राज्य कौन सा है, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, आपका सिटी या फिर, अ, ब्लॉक वगैरह क्या है, सिटी क्या है, पिन कोड क्या है, ये आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आप पुरुष है कि महिला है। इसके बाद आप सर्विस करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, बिजनेसमैन हैं, मजदूर हैं या फिर अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं या फिर एक्स सर्विसमैन हैं। उसके बाद रिलीजन पूछा जाएगा, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई क्या है। उसके बाद आपकी सोशल कैटेगरी पूछी जाएगी कि आप जनरल है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, बैकवर्ड है, क्या है। और फिर आपसे आपका इकोनॉमिक स्टेटस पूछा जाएगा कि आप एपीएल में बिलोंग करते हैं कि बीपीएल में बिलोंग करते हैं या फिर ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन में बिलोंग करते हैं। तो ऐसे ही ये कुछ सवाल हैं और ऐसे ही और सवाल आपसे पूछे जाएंगे। जैसे जैसे आप सवालों का जवाब दे देंगे पूरे सवाल कंप्लीट हो जाएंगे, फिर डायरेक्टली आप चले आएंगे इस पेज पे। यहाँ पे आपका सोशल बेनिफिट रिपोर्ट जनरेट हो जाएगा और आपका नाम दिखाएगा, यूएन नंबर दिखाएगा और आपको रिपोर्ट डाउनलोड का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एलिजिबल स्कीम की संख्या यहाँ पे 26 है, मतलब मैं ऑलरेडी 26 स्कीमों में मेरी पात्रता है, मैं 26 स्कीमों का लाभ ले सकता हूँ। ठीक है, उसके ठीक नीचे आपको आभा कार्ड दिख जाएगा, जो फर्स्ट स्टेप में आपने ओटीपी वेरीफाई करके कंप्लीट किया हुआ था। यहाँ से वो कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद यूएन कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, ये भी आप डाउनलोड करके रख सकते हैं। और उसके बाद आपको मिल जाएगा एस ओ बी ई आर, मतलब सोशल बेनिफिट रिपोर्ट आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। ये जो रिपोर्ट है S O B E R report, यही मेन रिपोर्ट है। और यहाँ पे देख सकते हैं जैसे 28 टोटल पेजेस है, ये 28 पेज का एक रिपोर्ट है। यहाँ पे ऊपर ही लिखा हुआ है हेल्थ केयर की 5 स्कीमें हैं, पेंशन की 2 स्कीमें हैं, लाइवलीहुड की 2 स्कीम है, एग्रीकल्चर की 1 स्कीम है और इन्वेस्टमेंट की 6 है, सर्विसेज की 7 है, सोशल सर्विसेज की 3 स्कीम है जिसमें मैं मेरी पात्रता है, मैं जिन स्कीमों का लाभ ले सकता हूँ। और यहाँ पे स्कीम की डिटेल्स दी गई हैं। उसके बाद हर एक स्कीम के बारे में आपको यहाँ पे डिटेल्स बताया गया है कि कौन सी स्कीम में क्या-क्या है और स्कीम की डिटेल्स क्या है, रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट, किन किन डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता पड़ेगी और अप्लाई कैसे करने हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे एक एक स्कीम के बारे में एक एक डिटेल्स दी हुई हैं। तो ओवरऑल यही है सोशल बेनिफिट रिपोर्ट। अब बात कर लेते हैं मार्गदर्शक की। तो अगर आप meraadhikar portal के साथ जुड़ना चाहते हैं एज ए मार्गदर्शक या फिर एज ए पार्टनर, तो आपके अंडर में जितने भी लोगों का आप रिपोर्ट जनरेट कराएंगे डायरेक्टली या डिजिटली, उस सारे रिपोर्ट पे आपको दो रुपये का अलग से कमीशन मिलेगा। और आपके नीचे आप अगर किसी मार्गदर्शक को या फिर पार्टनर को जोड़ पाएंगे तो उसके लिए आपको पच्चीस रुपये का कमीशन मिलेगा। और साथ ही साथ अगर कोई पेड ज्वाइनिंग करता है आपके नीचे, कोई मार्गदर्शक पेड मार्गदर्शक बन के ज्वाइन करता है, पेड पार्टनर बन के ज्वाइन करता है, तो आपको ढाई सौ रुपये का वहाँ पे इंसेंटिव मिलता है। वहीं जो भी जितने भी मार्गदर्शक या फिर पार्टनर आप बनाएंगे, वो लोग जो भी अर्न करेंगे, जो भी उनकी इनकम होगी, उसका 25% आपको मिलता रहेगा। ठीक है, तो अगर आप मेरााधिकार पोर्टल के साथ एज ए मार्गदर्शक जुड़ना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप डायरेक्टली ज्वाइन करके मार्गदर्शक बन सकते हैं और अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। और वहीं अगर आप अपनी पात्रता की जांच करना चाहते हैं, आप चेक करना चाहते हैं कि किन किन सोशल सर्विसेज वाली स्कीमों में आपकी पात्रता है, तो आप उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप अपनी प्रोफाइल क्रिएट कर लेंगे और आप अपना रिपोर्ट डाउनलोड कर पाएंगे। दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा वीडियो मेरााधिकार पोर्टल के ऊपर। आशा करता है वीडियो आपको अच्छा लगा हो, पसंद आएगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have nice day. जय हिंद, जय भारत।